जब भी एक लॉ स्टूडेंट अपनी तीन साल या फिर पाँच साल की जर्नी को फिनिश कर लेता है तो वो एक आउट ऑफ the world वाली फीलिंग होती है। और इसके साथ ही अगर उसने all India bar council का एग्जाम दे दिया है और उसने बीसीआई में यानी Bar Council of India में registration भी करवा ली है एज एन Advocate, तब तो फिर भैया लगता है कि हम ही हार्वी स्पेक्टर या माइक रॉस हैं। तो हेलो एवरीवन, मैं हूं विश्ववर्धन, आप देख रहे हैं फिनोलॉजी लीगल। और सबसे पहले तो I hope कि आपने हमारा ये वीडियो चेकआउट कर लिया होगा जहां पे हमने बताया है कि एक लॉयर या एक Advocate कैसे बना जा सकता है। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पांच ऐसे Benefits की जो आपको मिलते हैं Bar Council of India में registration करवा के। और इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा क्योंकि जो पांचवा पॉइंट है वो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन शुरू करने से पहले मेरे पास है आपके लिए एक सवाल जिसका जवाब मैं चाहूँगा कि आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। तो सवाल है कि जब भी आप अपने रेस्पेक्टिव State Bar Council में अपना registration करवाते हो एज एन Advocate, तो वो उसकी वैलिडिटी कितने साल की होती है? पाँच साल, तीन साल, दो साल या फिर उसकी कोई लिमिट नहीं होती? तो इसका जवाब आप दीजिए कमेंट सेक्शन में। हालांकि at last end of the video मैं आपको इसका आंसर दे दूंगा प्रॉपर एक्सप्लेनेशन के साथ। तो चलिए अब इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो जो सबसे पहला एडवांटेज है वो ये है कि हम एक लॉयर से एक Advocate बन जाते हैं। यानी कि देखिए, हर वो इंसान जिसने लॉ की पढ़ाई की है और उसके पास लॉ की डिग्री है वो हो गया लॉयर। अब जब ये lawyer Bar Council of India में registration करवा लेते हैं अपना, तब वो बन जाते हैं Advocate. मतलब अब आप फ्री हो जाते हैं कि आप अपने क्लाइंट्स को कोर्ट रूम में रिप्रेजेंट कर सकें। इसके बाद आते हैं सेकेंड एडवांटेज पे, तो वो ये है कि आपको एक Certificate of Practise मिल जाता है। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट और बहुत ही प्यारा डॉक्यूमेंट होता है जो आपकी लॉ ऑफिस के वॉल पे जाता है। अब इस ये Certificate of Practise मिलने के बाद आप इंडिया के किसी भी हाई कोर्ट और लोअर कोर्ट में प्रैक्टिस कर सकते हो। ध्यान दीजिएगा, मैंने यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट नहीं बोला है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में प्रैक्टिस करने के लिए आपको Advocates ऑन रिकॉर्ड का एक अलग से एग्जाम देना होता है। उसके बाद ही आप सुप्रीम कोर्ट में as a lawyer, as an advocate practice कर सकते हो। हालांकि Advocates ऑन रिकॉर्ड के बारे में हम बाद में बात करेंगे किसी और वीडियो में। तो इसके बाद आते हैं तीसरे एडवांटेज पे, जो ये है कि आप काफ़ी सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए एलिजिबल हो जाते हो। जैसे कि अगर आपको जुडिशरी के लिए प्रिपेयर करना है, आप जज बनना चाहते हो, तो उसके लिए भी एक क्राइटेरिया है कि आप Bar Council of India में रजिस्टर्ड होने चाहिए। इसके बाद हम आते हैं आईबीपीएस के एग्जाम में, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम है। अगर आपको बैंक में लॉ ऑफिसर के तौर पे ज्वाइन करना है तो उसके लिए भी एक इंपॉर्टेंट एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है कि आपका Bar Council of India में registration होना चाहिए। इसके अलावा अगर हम देखें तो जैग का जो एग्ज़ाम होता है, जज एडवोकेट जनरल, ये एक पोस्ट होती है, लीगल पोस्ट होती है, जो कि आपको आर्मी, नेवी या एयरफोर्स में जाने के लिए होती है। और इसकी भी एक इंपॉर्टेंट एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है कि आप Bar Council of India में एनरोल्ड Advocate होने चाहिए। और इसके बाद अगर और हम बात करें तो जैसे मान लीजिए अगर आप कॉर्पोरेट काउंसिल बनना चाहते हैं, आप कॉर्पोरेट वर्ल्ड में कदम रखना चाहते हैं, तो उसके लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपका Bar Council of India में registration होना चाहिए। इसके बाद आ जाते हैं चौथे एडवांटेज पे, और चौथा एडवांटेज ये है कि आपको Bar Council of India की welfare scheme के अंडर काफ़ी सारे और बेनिफिट मिल जाते हैं। जैसे कि आपको पाँच लाख तक का पर्सनल एक्सीडेंट इंश्योरेंस मिल जाता है, इसके अलावा पाँच लाख तक का लाइफ इंश्योरेंस भी मिल जाता है। और मान लीजिए कि आपको कोई सीरियस डिसीज़ हो जाता है तो उस केस में भी Bar Council of India से आपको मॉनेटरी बेनिफिट मिल सकता है। हालांकि ये मॉनेटरी बेनिफिट इस बात पर डिपेंड करेगा कि आपको जो डिसीज़ हुआ है वो कितना सीरियस है, और इसकी आप एक एप्लीकेशन लगा सकते हैं Bar Council of India के पास। अब आते हैं पांचवें पॉइंट पे। तो जो पांचवा पॉइंट है ना, ये बहुत ज़्यादा ही इंटरेस्टिंग है, और अगर आप फर्स्ट जनरेशन lawyer हैं अपनी फैमिली में तो आप इस चीज़ से कनेक्ट ज़रूर करेंगे। तो जो पांचवा बेनिफिट है वो ये है कि जैसे ही आप एनरोल करवा लेते हो अपने आप को एज एन Advocate, उसके बाद आप आपने गाड़ियों के पीछे देखा होगा Advocate का वो ब्लैक वाला स्टिकर लगा हुआ होता है, तो वो जब आप लगा के अपनी गाड़ी में घूमते हो, आपकी टू व्हीलर या फिर फोर व्हीलर में, तो वो बहुत ही शान से सिटी में घूमने वाली फीलिंग होती है, जिससे आप औरों को ये मैसेज देते हो, अपने पड़ोसियों को, अपने रिश्तेदारों को कि भैया the new advocate is in the town. तो ये हो गए पांच benefit Bar Council of India में registration करवाने के। और इसके बाद हम आ जाते हैं उस सवाल पे जो मैंने आपसे स्टार्टिंग में पूछा था। तो देखिए, उस सवाल का ऑप्शन है दो साल की वैलिडिटी होती है जब भी आप अपने पर्टिकुलर State Bar Council में registration करवा लेते हैं। और फिर ये जो दो साल का टाइम है, ये आपको टाइम इसलिए दिया जाता है ताकि आप अपना AIBE का एग्ज़ाम क्रैक कर लीजिए, यानी क्लियर कर लीजिए, और Bar Council of India में एनरोल करवा लीजिए एज एन Advocate. अब जब आप एनरोल करवा लोगे तब तो फिर आप देश के किसी भी लोअर कोर्ट और हाई कोर्ट में प्रैक्टिस कर सकते हो, पर बाय that time जो दो साल का पीरियड है उसमें आप अपने रिस्पेक्टिव स्टेट के लोअर कोर्ट या हाई कोर्ट में प्रैक्टिस कर सकते हो आराम से। अब ये जो वैलिडिटी है ये ऐसा नहीं है कि इसके बाद आप AIBE दे ही नहीं सकते, लेकिन दो साल का ये एक प्रोविजनल जो है वो एनरोलमेंट होता है, और ये प्रोविजनल एनरोलमेंट दो साल का अगर एक्सपायर हो गया तो आपको फिर से एनरोल करना पड़ेगा और उसके बाद ही फिर आप AIBE का एग्ज़ाम दे सकते हो। तो I hope कि ये वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी, और ऐसे ही और अमेजिंग कंटेंट के लिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को भी लाइक और शेयर ज़रूर करें। साथ ही अगर आप लॉ पढ़ना चाहते हैं तो learn dot finology dot in पर जाकर आप हमारे कोर्सेज को बिल्कुल चेकआउट कर सकते हैं। और इसके अलावा आप हमें Instagram पे भी फॉलो करें एट फिनोलॉजी लीगल। साथ ही अगर आपके पास और कोई सजेशन है कि Bar Council of India में registration कराने के क्या फ़ायदे हैं तो हमें ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में।